बहुत अच्छा चल रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं कि पूरी भाते जर्दा पार्टी जो हमारे प्रदेश की है वो पूरी तरह से लग चुकी है हमारी जो चार सीट्स हैं हमारे यही इस वक्त पे यही संकल्ब है कि चारों की चार हम जिता के दिंगे मुझे हर तरह से सपोर्ट है इसमें कोई संदेह नहीं है कि सारी पार्टी जो है वो इस वक्त में एक ही हमारा मिशन है अपकी बार चार सो बार उसके सिवाए हमारा और कोई मिशन नहीं है और हम सब एक ही संकल्ब के पीछे हैं अभी इस टाइम और उसमें कोई भी संदेग किसी को नहीं है अब वो तो मैंने काफी आज उस बारे में कहा और विस्तार से कहा लेकिन है ये चनाव का दौर है और हर एक कोई इंसान को जो है हर एक जो कैंडिडेट है वो अपने अपने हिसाब से जो है वो अपनी बात आगे रखेंगे वो पॉलिटिक्स में नोप छोप भी होगी अच्छी बुरी बाते जो है हर तरह की कहते है राजनीती में और वो फिर पब्लिक पे है कि वो किसको जो है चांस देंगे अब उनका कोई कैंडिडेट हुआ नहीं है जिसाइड जैसे होगा तब देखेंगे जिसको डिसाइड करते हैं बहुत अच्छा चल रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं कि पूरी भाते जरता पार्टी जो हमारे प्रदेश की है वो पूरी तरह से लग चुकी है हमारी जो चार सीट्स हैं हमारे यही इस वक्त पे यही संकल्ब है कि चारों की चार हम जिता के देंगे मुझे हर तरह से सपोर्ट है इसमें कोई संदेह नहीं है कि सारी पार्टी जो है वो इस वक्त में एक ही हमारा मिशन है अब की बार चार सो पार उसके सिवाए हमारा और कोई मिशन नहीं है और हम सब एक ही संकल्ब के पीछे हैं अभी इस टाइम और उसमें कोई भी संदेग किसी को नहीं है अब वो तो मैंने काफी आज उस बारे में कहा और विस्तार से कहा लेकिन है ये चुनाब का दौर है और हर एक को इनसान को जो है हर एक जो कैंडिडेट है वो अपने अपने हिसाब से जो है वो अपनी बात आगे रखेंगे वो पॉलिटिक्स में नोप छोप भी होगी अच्छी बुरी बाते जो है हर तरह की कहते हैं राजनीती में और वो फिर पब्लिक पे है कि वो किसको जो है चांस देंगे अब उनका कोई कैंडिडेट हुआ नहीं है जिसाइड जैसे होगा तब देखेंगे जिसको डिसाइड करते हैं